Bollywood में एक दशक और कई box office विफलताओं के बाद Tiger Shroff को एक अभिनेता के रूप में विकास की कमी के लिए आलोचना का सामना कराना पड़ रहा है। अनेकी पहली फ़िल्म और Bade Miyan Chote Miyan जैसी हाल की फ़िल्मों के बीच तुलना में कोई महत्वपूर्ण विकास नहीं दिखाता है, जो अनेक करियर में गिरावट का कारण बना। उद्योग विशेषज्ञों का सुझाव है कि एक ही तरह की भूमिकाएँ निभाने और अभिनय में अपर्याप्त विविधता के कारण अनेक फ़िल्में पूर्वानुमानित और अनाकर्षक बन गई हैं। अपनी शारीरिक क्षमता और समर्पण के बावजूद, Shroff एक्शन और दास के अलावा comedy और ड्रामा जैसी शैलियों में संघर्ष कराते हैं। आलोचकों का तर्क है कि Akshay Kumar और Salman Khan जैसे सफल अभिनेता अपनी भूमिकाओं में विविधता लाकर सफल हुए हैं, जिसे Shroff अभी तक हासिल नहीं कर पाए हैं। इस ठहरा एवी के कारण दर्शकों की रुचि कम हो गई है और उन्हें अपनी अभिनय फ़ीस कम कराने की सलाह दी जा रही है। इससे उबारने के लिए विशेषज्ञ Shroff को खुद को फिर से तलाशने, विभिन्न शैलियों को तलाशने और अधिक बहुमुखी निर्देशकों के साथ सहयोग कराने की सलाह देते हैं। उनका सुझाव है कि अभिनय से ब्रेक लेने से उन्हें अपने कौशल को निखारने और नए जोश के साथ वापसी कराने में मदद मिल सकती है। कुछ लोगों का मानना है कि उनका भविष्य दक्षिण भारतीय सिनेमा में उज्जाव हो सकता है, जहाँ निर्देशक अनेक क्षमताओं का बेहतर उपयोग कर सकते हैं। कुल मिलाकर, Shroff के लिए अपने लद्दाखड़ाते करियर को पुनर्जीवित कराने के लिए दृष्टिकोण में महत्वपूर्ण बदलाव और अधिक कठोर पटकथा चयन आवश्यक माना जाता है।